अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएं तो आपका स्वागत है इस चैनल पर हम बात करते हैं लॉफ अट्रेक्शन, सेल्फ लॉफ, सक्से स्टोरीज, मंत्राज, मेडिटेशन, अफर्मेशन और आपको आपके लाइफ में जो भी चाहिए उसे कैसे हासिल करना है उसके लिए यहाँ पर गाइड किया जाता है तो अगर आप इन चीजों में इंट्रस्टेड हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक्यू सो मच तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप भी अपने specific person को हमेशा याद करते रहते हैं या फिर अगर आप किसी को भी हमेशा याद करते रहते हैं किसी के बारे में सोचते रहते हैं वो आपके खयालों में रहते हैं तो आपके साथ और उस पॉसन के साथ में क्या होता है? देखो, हम सब वाइब्रेशनल बींग्स है, यानि हम सब ही जो सोचते हैं, जो महसूस करते हैं, वो सब कुछ वाइब्रेशन के रूप में यूनिवर्स में जाता है, और हम सभी लोग सब कॉंसिесलि एक दूसरे से किनेकटेड भी हैं, यानि सब कॉंसिस माइंड या हम ये कहें कि जो सूपर कॉंसिस नवारा माइंड है, उस लेवल पे हम सब ही एक हैं, जब अप देफ़ पावर ओफ ये सब कॉंसिस माइंड बुक रीड करते हों, तो आपको इससे related और भी ज्यादा deep knowledge पता चलती है तो अगर आपको इससे ज्यादा deep knowledge चाहिए तो आप वो भी rate कर सकते हैं तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आखिर क्या होता है देखो जब भी आप किसी के भी बारे में सोचते हो जैसे आपने specific person के बारे में सोचा तो वो thought आपके brain से निकलता है, आपके mind से निकलता है और मतलब एक तरीके से travel करता है universe में और जिसके बारे में भी आप सोच रहे हो उस तक भी ये पहुँची जाता है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर आप किसी को याद करते हो करते ही रहते हो तो बस वो person भी आपके बारे में सोचना स्टार्ट कर देता है कही ना कहीं से उन तक आपके बाते पहुँची जाती है वो भी आपके बारे में सोचना स्टार्ट कर देते है भले ही वो आपसे contact करे या ना करे मालो आपके बीच में relationship में कुछ गड़बड़ियां चल रही है हो सकता है वो आपको contact ना करे जब गड़बड़ी बड़ी लेवल पे होती है हाला कि उनके mind में आप चल रहे होते हैं वो आपको याद कर रहे होते हैं कई बार ऐसा आप notice करो कि अगर आप किसी के बारे में बहुत ही ज़्यादा सोच रहे हो और mind में थोड़ी positivity के साथ सोच रहे हो अच्छी यादे आप सोच रहे हो तो होता क्या है कि वो person आपको कही ना कहीं से contact कर लेता है यानि आपके specific person हो या फिर अगर आप किसी और के भी सोच रहे हो लेकिन होता ये है कि जब हम अपने specific person के बारे में सोचते हैं तो हमारी भावनाएं थोड़ी ज्यादा higher level के होती है यानि कि बहुत ज्यादा intense feeling होती है कहने का मतलब ये है कि feelings को आप बहुत ही ज्यादा feel करते हो और जैसा कि हम जानते है कि जहां पे भी हमारा focus ह होता है और जिस चीज को हम extremely feel करते हैं universe हमारे लिए वो चीज लाकर के देही देते हैं तो इसी बज़े से आपके specific person के calls and messages ये सारी चीज़े आती है मालो बहुत अच्छे टाइम को याद कर रहे हूँ तो आपके specific person आपके साथ क्या करेंगे वही सारी चीज़े करना start कर दें की तो इस तरीके से अगर आप याद करते रहते हो यानि पूरे दिन सोचते रहते हो उनके बारे में किसी भी तरीके से तो बस उन तक आपके बाते पहुंच ही जाती है कही ना कहीं से यानि यो reverse में चुकि हमारी जो thoughts होते हैं vibration के रुप में travel करते हैं इस वज़े से वो पह करने लगते हो कई बार आपके साथ भी ऐसा होता है सरनली कोई आपको बहुत ज्यादा याद आने लगता है किसी की याद सताने लग जाती है और कोई ऐसे ही बस पूरे दिन माइंड में चलना शुरू हो जाता है तो समझ लीजिए कि आपको भी कोई ना कोई याद कर रहा ह और कहीं ना कहीं से वो आपके बारे में बाते कर रहे हैं और कहीं ना कहीं से thoughts travel करके आप तक पहुँच रहे हैं जब आप किसी को याद करते हूँ तो एक बात तो sure होती है कि आपकी vibration भी अगर आप positive way में जैसे कि हम याद दो तरीके से करते हैं positive way में and negative way में miss करना and किसी अच्छे moment को याद करना दोनों में बहुत difference होता है ठीक है अगर आप किसी को miss करने में भी आप positive या negative way में कर सकते हो तो अगर आप चीजों को positive way में याद कर रहे हो मिस कर रहे हो तो चीजे आपके लिए positive ही होंगी यानि कि अच्छे results आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि आपके दिल में अच्छी feelings होगे आपका focus अच्छी चीजों पर होगा वहीं पर अगर आप कहीं से negative के रूप में याद कर रहे हो negativity पर focused हो करके miss कर रहे हो एक तरीके से कमी को महसूस कर रहे हो तो ये एक negative impact लाता है सामने वाले person के अंदर भी वो भी आपके लिए negative feelings को feel करना start कर देता है तो इस चीज़ को आपको avoid करना चाहिए and हो सके तो जो अच्छे moments आपने spend किया है उन moments को आप याद कीजिए उन moments को फिर से आप अपने mind में rewind कीजिए कोई problem नहीं होगी उससे आपकी life में बहुत अच्छी चीज़े ही होगी हाला कि अगर आप किसी ऐसे moment को याद करके मतलब याद कर रहे हो जो कि उतना अच्छा नहीं था आपके vibration low हो रही है तो ऐसे moments को आप याद करने से बचिए ठीक है तो ये थी आज की वीडियो में पूरी information कि जब आप किसी को याद करते हो या अपने specific person को याद करते हो तो उनके साथ क्या होता है आपके साथ क्या होता है सारी चीजों की जानकारी मैंने दे दी और इसके साथ ही जो लोग मुझे से पूछते हैं कि कोर सुटीनिया अधर चीजे कैसे करनी है कैसे लेनी है तो मैं आपको बता दू आप मुझे Instagram ये Gmail कितरो contact कर सकते हो जिसकी link आपको हमेशा ही description box या फिर वीडियो के screen पर मिलती है तो मिलता है next वीडियो में तब तक अप